Hey guys, very good morning. Welcome back to our channel the Wheel of Fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया पिक कार्ड रीडिंग लेकर। और ये जो रीडिंग है आ, बाबा के तरफ से है। मुझे कुछ मैसेजेस रिसीव हुए और आ, मुझे लगा कि मुझे आप तक ये मैसेजेस पहुंचाने चाहिए। तो पहले तो मैं बस कम्युनिटी में शेयर कर रही थी ये, फिर मुझे लगा कि नहीं वीडियो बनाती हूँ क्योंकि आ, वो लोगों को ज़्यादा अच्छा लगता है देखना सुनना। सो, मैं ये पिक कार्ड रीडिंग लेकर आ गई। छोटी सी रीडिंग होगी, जिनको जो मैसेजेस मिलने हैं मिल जाएंगे, जिन तक भी बाबा ये मैसेजेस पहुंचाना चाहते होंगे। सो, देख सकते हैं मैंने तीन कार्ड्स रखे हैं, इनमें से एक आपको सिलेक्ट करना है और देखनी है ये रीडिंग। पास से आपको दिखा देती हूँ, चाहे तो तीनों का ही रीडिंग आप देख लो और नहीं तो एक कार्ड सिलेक्ट कर सकते हो, दो भी कर सकते हो, जो भी आपको ठीक लगे। ऑलराइट, सो चलिए देखते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं बाबा के। आज कई दिनों बाद मुझे मेडिटेशन करते वक्त उनकी तरफ से मैसेजेस रिसीव हुए हैं। सो लेट्स सी। तो जिन्होंने भी दी लवर्स के कार्ड को चूज़ किया है, चलिए देख लेते हैं आपके लिए क्या मैसेज है बाबा की तरफ से। चलो, सर्विंग द नीडी, धूनी, अटैचमेंट। ओके सो गाइज, जिन्होंने भी दी लवर्स के कार्ड को चूज किया है, क्लियर कट मैसेजेस हैं। अगर आप अपनी लाइफ को लेकर परेशान हो अभी, personal life, professional life, financially financially अगर आप स्टेबल नहीं हो पा रहे हो, या लव लाइफ अच्छी नहीं चल रही, या पेरेंट्स के साथ में आपकी दिक्कतें हैं, वो आपकी बात नहीं समझ रहे, या आप उनकी बात नहीं समझ पा रहे हो, या दोनों एक दूसरे की बात समझ रहे हैं लेकिन इच्छाएं ऐसी हैं कि कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, तो जो भी दिक्कत, जो भी परेशानियां, health इश्यूज काफ़ी सारे हैं, यहाँ पर बाबा का कहना है कि आप भाई हेल्प करिए उन लोगों की जिनको नीड है इसकी। जैसे भूखे लोगों को खाना दे देना, कपड़े दे देना, है ना, जिसको जो नीड है। किसी को मेडिसिन की नीड है तो मेडिसिन दे देना, और अच्छे मन से, प्योर इंटेंशन के साथ। ऐसा नहीं कि हम इनको दे रहे हैं तो अब अब हमें कुछ मिलेगा, वो लालच वाली चीज़ हो जाती है। ये जो आप सेवा करोगे ना, ये अनकंडीशनल होनी चाहिए, ठीक है। हालांकि ये उपाय है, मतलब जो आप चाहते हो वो आपको मिलेगा इसी के जरिए, लेकिन वो चीज़ मन में नहीं रखनी है, क्योंकि फिर वो लालच का रूप ले लेता है। लालच वाली बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये ऐसा है कि मैंने इधर से गेहूं डाला तो उधर से अभी आटा मेरे को चाहिए रोटियां बनाने के लिए। आपने गेहूं डालने हैं, आटा आएगा नहीं आएगा उसका वेट नहीं करना है, ठीक है। तो ये बाबा कह रहे हैं कि कुछ भी आप कर लो, जब तक ये चीज़ नहीं करोगे ना तब तक जो आप चाहते हो वो रिसीव नहीं कर पाओगे। और हो सकता है कि आपकी कुंडली में कुछ प्लैनेट्स, ग्रह नक्षत्र ऐसे हैं कि ये चीज़ें आपके लिए हैं, मतलब कि जैसे कि मैं डेस्टिनी नंबर्स के बारे में बता रही थी, जैसे नाइन है, एट है, फाइव है, ये नंबर्स ऐसे हैं जिनसे कि एक्सपेक्ट किया जाता है कि भाई ये चीज़ें आप करो। या प्लेसमेंट की बात हो जाती है, कौन सा ग्रह कौन से घर में बैठा हुआ है उसके आधार पर। तो आपको ये करना है, इस, इसको आप हटाओ मत। अभी बहुत से लोग ऐसे हैं बोलेंगे हमारे पास खुद ही नहीं है, हम चैरिटी तो क्या ही करें, तो करते हैं लोग फिर भी, मतलब है नहीं से आप, शायद आपका मतलब ये होगा कि पाँच हज़ार का खर्चा है, हज़ार रुपये हमारे पास आते हैं, उसमें चैरिटी क्या कर दें, आप पाँच का कर दो, दस रुपये का कर दो, वो एक तरीके से सेक्रीफाइस होगा आपके लिए, राइट। सो ये सेक्रीफाइस ही होता है। वैसे भी बोला जाता है कि जब दान करो तो ऐसा करो कि <laughs> अंदर से आप हिल जाओ कि बाप रे, ऐसी वाली चीज़, तब वो दान दान माना जाता है। लेकिन अभी उतना कर पाना सबके लिए संभव नहीं है, इतना कर सकते हो, राइट। मैं जब मुझे पॉकेट मनी मिलता था ना तो आ, बहुत ज़्यादा नहीं था पॉकेट मनी। <laughs> पहले बहुत कम पैसे मिलते थे ना मम्मा पापा ले, अभी तो बच्चों को बड़ा अच्छा खासा दे देते हैं, गड्डियाँ दे देते हैं। <laughs> अभी तो कैश चलता है ना, पेटीएम वगैरह ये सब चलता है, इंटरनेट बैंकिंग है। तो तब ऐसे मिलता था कि पाँच रुपये मिले या दस रुपये मिले या बहुत ज़्यादा बीस हो गए, सौ मिल गया तो हम लोग कहते थे अरे बाप रे सौ। तो जब इतने कम रुपए मिलते थे ना तब भी मेरी आदत थी, मतलब मैं फिफ्टी हंड्रेड है तो फिफ्टी या सिक्सटी कर देती थी, या जितना सामने वाले ने मांगा। कभी कुछ लोग ऐसे भी आ जाते थे जो बोल के मांग लेते थे भाई इतना दे दो, मैं देती थी। ओके, तो दान करने में कभी इतना ज़्यादा खुद के बारे में नहीं सोचना चाहिए हमारा क्या होगा, वो भगवान देखेंगे, दे दो आप। हाँ अगेन मैं पैसे देने की बात नहीं कर रही हूँ, खाने पीने का सामान दे दो, है ना, पहनने ओढ़ने का। पैसे में अभी दूसरे रिस्क हो जाते हैं, तो पैसा ऐसी जगह दो जहाँ पर उसका नुकसान नहीं होगा, जैसे कि कोई एनजीओ है, आपको लग रहा है कि वो एनजीओ बहुत अच्छा है, सब कुछ जेन्युइन है वहाँ पर, तो वहाँ दे दो। या आ, कोई ट्रस्ट है, आपको पता है पैसे आपको कहाँ देने हैं और सामान आपको कहाँ देना है। तो कुल मिलाकर बाबा ये कह रहे हैं आपसे कि आप करो, ये हेल्प करो लोगों की। अगर यहाँ पर आप अपनी मुट्ठी बंद करोगे ना, तो वो मुट्ठी में जितना आपने बंद किया है बस उतना ही आपके पास रहेगा और नहीं आ पाएगा। अभी है ऐसा, क्या करोगे? और बहुत से लोग हैं जिनकी इच्छा नहीं होती, उनको लगता है कि हम क्यों, हम उनको क्यों दें, हमने कमाया हम उनको कैसे दे दें। नहीं सोचना है ऐसा, क्योंकि सोचोगे तो दिक्कत होगी। आप आप जान लो आपको क्या करना है, आप जानो, ठीक है। दूसरा, जो भी टेंशन है, परेशानी है, बाबा कह रहे धोने में डालो, ज़्यादा सोचो मत, अपना काम करो और दिमाग बहुत ज़्यादा उसमें खर्च मत करो कि अब क्या होगा, अब क्या होगा, सब अच्छा होगा। अटैचमेंट में भी जो मटीरियल डिजायर्स हैं आपकी वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं, ऐसा बाबा कह रहे हैं। जैसे घर चाहिए या घर से अटैचमेंट, आपके पास कोई कार है, व्हीकल है, उससे अटैचमेंट चाहिए या फिर है तो उससे अटैचमेंट, या किसी को आप पसंद करते हो तो उनसे बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो गया है, ऑब्सेशन हो गया है, वो हमें मैसेज करे, कॉल करे, नहीं करेंगे तो क्या। तो ये जो अटैचमेंट है ना, ये भी कहीं ना कहीं आपको रोक रही है आपके सोल पर्पस को पूरा करने के लिए। और मैंने आपको कई बार बोला है कि अगर आप अपना सोल पर्पस यानी कि अपना धर्मा पूरा करते हो, आपकी जो गाड़ी है वो सही तरीके से आगे बढ़ती है। जहां पर आपने ये रोका, अपना सोल पर्पस साइड में रखा और सारी चीजों में आप पड़ गए, वहीं पर ब्रेक लगता है। तो बाबा कह रहे हैं कि जो चीजें आप करने के लिए इस दुनिया में आए हो पहले वो करो, बाकी की चीजें फिर बाद में होती रहेंगी। इतना अटैचमेंट अच्छा नहीं है। और अगर आप कोई soulmate या twinflame जर्नी में हो तो आपको तो बिल्कुल ये चीज़ बोली गई है, क्योंकि आपने द लवर्स का कार्ड चूज किया है, तो मे बी कि आप किसी कनेक्शन में हो, किसी का वेट कर रहे हो, आप जानना चाहते हो हर वक्त उनकी फीलिंग्स क्या हैं, उनके इमोशंस क्या हैं, उनके मैसेजेस क्या हैं। बाबा कह रहे हैं इन सारी चीज़ों में मत पड़ो, वरना वहां पर भी सफलता मिलना मुश्किल हो जाएगा। आपको अपना सोल पर्पस पूरा करना है, लोगों की हेल्प करनी, हो सकता है यही आपका सोल पर्पस हो तो उसे पूरा करो, फिर जिसको आना है वो आ जाएगा। ओके ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, रेजोनेट करें तो मुझे ज़रूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें guys. Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है द Wheel Of Fortune के कार्ड को, तो चलिए देख लेते हैं बाबा आपको क्या कहना चाहते हैं आज। Pile two, meditation, be assertive, ग्रोथ। गाइज, सबसे पहला मैसेज है कि मेडिटेशन करें आप लोग। मेडिटेशन करने से ना आपका थर्ड आई चक्रा जो ब्लॉक हो गया है अनब्लॉक होगा एंड आपको थोड़ा डिफरेंशिएट करना आएगा सही और गलत में। ऐसा लग रहा है जैसे आपको लोग फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं और आपको ये बहुत देरी से समझ आता है। तो बाबा का कहना है कि भाई ये थोड़ा ना समझने की कोशिश करो, क्योंकि आप अपनी गलती की वजह से बार बार हर्ट हो रहे हो, लेकिन शायद आप बाबा को बोलते हो, भगवान को बोलते हो, एनर्जीज को बोलते हो, universe को बोलते हो, स्पिरिट गाइड्स को बोलते हो, Angels को बोलते हो, आप सबको ब्लेम कर रहे हो, अपने आप को भी ब्लेम कर रहे हो <laughs> लेकिन सिचुएशन ठीक करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, ऐसा कुछ हो रहा है। तो बाबा कह रहे हैं कि आप मेडिटेशन करो सो दैट आपका जो थर्ड आई चक्र है ना वो एक्टिव हो या अनब्लॉक हो, वो ब्लॉक हो गया है किसी वजह से। तो चैंट करिए, कोई मंत्र चैंटिंग करिए, मेडिटेशन करिए, प्रार्थना करिए भगवान जी से कि जो भी प्रॉब्लम्स आपके सामने आ रही हैं या आप लोगों को पहचान नहीं पाते हो तो वो क्षमता आप में आए एंड आपको साइंस ऐसे मिले। और वही है ना, साइंस मिलते हैं, अभी भी मिलते हैं, लेकिन आप उनको देख नहीं पाते क्योंकि थर्ड आई चक्रा ब्लॉक है। तो मेडिटेशन करो कुल मिला के, ओके। एक मैसेज और भी है आपके लिए यहाँ पर, वो ये कि जो भी हो रहा है आपके ग्रोथ के लिए भी हो रहा है। इसका ये भी मतलब है कि कुछ गलतियां, कुछ चीजें ऐसी हैं जिनमें आप खुद को गल, ऐसे बोल रहे हो कि आप गलत हो, लेकिन हो नहीं, मतलब वो होना था सो दैट आप कुछ चीजें समझ पाओ और आगे बढ़ पाओ। कहीं पर तो यस आप अपनी गलती से दुखी हो रहे हो, और कहीं पर ऐसा है जहां पर आपने गलती नहीं करी है। यही है ना डिफ्रेंशिएट करना, यही तो आपको बोला जा रहा है कि आपको समझना है कि कहां पर आप गलत हो, कहां पर नहीं हो। आपको समझना है कि कौन सच्चा है, कौन झूठा है। आपको समझना है कौन आपसे प्यार करता है, कौन आपका फायदा उठाना चाहता है। तो ये समझने के लिए मेडिटेशन करना जरूरी है, क्योंकि आपका थर्ड आई चक्रा देन काम करेगा तो क्लैरिटी मिलेगी चीजों की। आपको क्लैरिटी नहीं होती तो बहुत से लोग आपको बेवकूफ बना देते हैं। आप हो इमोशनल, बहुत प्यारे हो, लेकिन फिर ऐसे हो जाते हैं आपके साथ। ओके, सो ये मैसेज है, क्लियर कट मैसेज आपके लिए है कि आप मेडिटेशन करें, इनर वर्क करें, भगवान से प्रार्थना करें और आगे बढ़ें, ठीक है। और कहीं पर भी स्टक रहने की जरूरत नहीं है। कल ही मुझे किसी का कमेंट आया था, वो बच्ची परेशान थी किसी के जाने की वजह से, तो अगर वो बच्ची देख रही है रीडिंग तो ये आपका जवाब है।
आपने अगर कोई गलती करी है, आपने माफ़ी मांग ली सामने वाले से, अब सामने वाला नहीं मान रहा है अगर आपकी बात, तो अब उनको जाने दें। अगर वो बच्ची देख रही है तो मैसेज उनके लिए है, ये जो मैंने अभी दिया, ठीक है। सो यहाँ पर बाबा वही कह रहे हैं, अपने थर्ड आई चक्रा पर काम करो। कई बार ऐसा हो जाता है आपकी गलती नहीं भी होती है तो भी आपको अपनी गलती दिखती है, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे ज़रूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Love you all, bye bye. Hey guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है मजिशियन के कार्ड को, तो चलिए देख लेते हैं आज बाबा आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं। आज स्पेशली, uh, बाबा ने बोला है <laughs> कि मैं रीडिंग कर लूँ सभी लोगों के लिए, तो भाई किसी को तो नीड होगी तभी बोला उन्होंने। तो भाई देख लो किसके साथ में रेजोनेट होती है रीडिंग। भगवान करे आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हों, जो भी दिक्कत है वो जल्दी से खत्म हो जाए। ग्रोथ, उसके बाद है फ्री विल और you are the universe. Okay, तो यहाँ पर आपके लिए मैसेजेस ये हैं गाइस कि आप सरेंडर करो। एक्चुअली ये सारे कार्ड्स वही बता रहे थे, then bottom of the deck वही कार्ड आ गया जो ओवरऑल एनर्जी थी, ओवरऑल मैसेज था। तो मैसेज ये है आप सरेंडर कर दो। अगर आप किसी चीज़ को लेकर परेशान हो ना, तो देखो टाइम टफ है अभी, अभी आप कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो तो हो सकता है उसमें भी डिले हो रहा हो पूरा होने में, जो भी विषय आपकी थोड़ी दिक्कतें आ रही हैं। तो बाबा ये कह रहे हैं कि बाबा के ऊपर छोड़ दो। ओके, ये कुछ एक्सपीरियंस हैं आपके जीवन के, अभी अनुभव आपको मिलने हैं जो कि कड़वे हैं, जो कि थोड़े आपको अच्छे नहीं लगेंगे, लेकिन ये सब है सिर्फ इसलिए क्योंकि आप ग्रो कर सको, है ना। अ, इसको आप दवाइयों के जैसे समझ सकते हो। दवाइयाँ कड़वी होती हैं, इंजेक्शंस पेनफुल होते हैं, लेकिन हमें दवाइयाँ क्यों खानी होती हैं, इंजेक्शंस क्यों लेने होते हैं? क्योंकि हम हेल्दी हो जाएं, है ना। तो बाबा कह रहे हैं कि जो भी परिस्थितियां आपके जीवन में अभी आ रही हैं ना, बेशक वो कड़वे लग रहे हैं, वो अच्छे नहीं लग रहे, पेनफुल हैं, लेकिन वो इसलिए हैं क्योंकि आप ग्रो कर सकें, आपका प्योरिफिकेशन हो रहा है। जब प्योरिफिकेशन होता है ना तो बहुत तकलीफ होती है हमें, क्योंकि कुछ छूटता है हमसे और हम चेंज को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते जल्दी, ऐसा है। तो कोई बुरी आदत भी छूटती है ना तब भी हमें दिक्कत होती है, और बल्कि ज़्यादा होती है, क्योंकि जो बुरी आदतें हैं ना वो हमें बहुत कंफर्ट देती हैं, लेकिन रिजल्ट उनके बुरे होते हैं। अब ऐसे समझ सकते हो कि आप देखोगे ज़्यादातर चीज़ें जो अनहेल्दी हैं हमारे बॉडी के लिए, वो खाने में टेस्टी होता है, है ना। तो बैड हैबिट्स भी वैसी ही हैं। जब आप बैड हैबिट्स को फॉलो करते हो आपको बड़ा मज़ा आता है, लेकिन रिजल्ट्स बहुत गंदे होते हैं। तो जब वो आदतें आपसे छुड़वाई जाती हैं ना तो आपको बहुत दिक्कत होती है।
एक बारी आई थिंक मैं नाइन्थ स्टैंडर्ड में थी तो मैंने स्टोरी पढ़ी थी, गांधी जी की थी कहानी। जो उनका आश्रम था उसमें एक बंदा बीमार हो जाता है तो वो आता है, उसको शायद से कुछ गट health इश्यूज थे, तो वहाँ पर गांधी जी उसको कॉफ़ी पीने के लिए मना करते हैं, तो उसको बहुत तकलीफ होती है कि कॉफ़ी पीने के लिए मना कर दिया। कॉफ़ी पीने की वजह से उसको ऐसा प्रॉब्लम हो गया था, तो आश्रम में रहता था। तो वो पूरी स्टोरी ऐसी थी कि कैसे वो आश्रम में रहा, देन कैसे वो ठीक हुआ, कितनी मुश्किलें उसको फेस करनी पड़ी। तो ये बिल्कुल वैसे ही है। तो बाबा कह रहे हैं कि जो भी अभी आप फेस कर रहे हो वो आपके अच्छे के लिए, बेशक आपको बुरा लग रहा है, लेकिन इससे आप हेल्दी बनोगे। तो सब कुछ ना बाबा पर छोड़ दो। अगर सिचुएशन आपके, आपको लग रहा है कंट्रोल में नहीं हो रहा, मैं जो चाह रही हूँ वो नहीं हो रहा, मैंने बहुत टेक्निक्स अपनाई, सब कुछ किया, कुछ नहीं हो रहा, हो सब कुछ रहा है लेकिन वो कुछ दूसरे तरीके से हो रहा है, वैसे नहीं हो रहा जैसे आप चाहते हो कि हौले हौले धीरे धीरे प्यार से, वैसे नहीं हो रहा। मेहनत आप कर रहे हो ना, फल उसका आपको मिल रहा है, बट वो अलग तरीके से मिल रहा है। या फिर ऐसे कह लो कि जो फल आप चाहते हो वो आपको मिलेगा, लेकिन थोड़ा आपको प्योरीफाई करने के बाद भगवान जी देंगे। ओके, तो बाबा वही कह रहे हैं आपको कि आप धैर्य रखो, सब कुछ बाबा पे छोड़ दो, मैनिफेस्ट करो और इस तरीके से मैनिफेस्ट करो कि मैं जो मैनिफेस्ट कर रही हूँ वो होगा जरूर, फॉर श्योर। कब होगा, कैसे होगा, वो बाबा पर छोड़ दो, सरेंडर कर दो। ओके, ऑल राइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो जरूर इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, bye bye.